कटिंग टूल्स होता है, है ना। बहुत सारे एब्रेसिव से मिलकर बना होता है, जो क्या करता है कि किसी भी सरफेस पर से, चाहे सरफेस फ्लैट हो, रेक्टेंगुलर हो, जैसा भी हो, सरफेस पर से स्मॉल पार्टिकल में मेटल को रिमूव करने का काम करता है। जैसे कि यहाँ पे सबसे पहले लिखा है कि grinding is an operation of cutting metal in the form of small particles. क्या करता है, मेटल कटिंग करने का काम करता है स्मॉल पार्टिकल्स के रूप में, है ना। तो <clears throat> पहला तो ये हो गया। इसके बाद है in which work is passes again the revolving grinding wheel. कैसे कटिंग करता है, कटिंग तो करता है, कैसे कटिंग करता है, तो कटिंग ऐसे करता है बाबू, जैसे ये जो आपको ग्राइंडिंग व्हील दिख रहा है, ये किसी पावर के सहारे या किसी शाफ्ट के सहारे या किसी मोटर के सहारे ये कनेक्टेड रहता है, और उसके सहारे ये क्या करता है, घूमता है, है ना, राउंड में घूमता है, मीन्स अपने शेप के अनुसार घूमता है। और इसके बाद क्या करता है, जैसे ही कोई भी सरफेस इसके टच में आता है या फिर ये वाला ग्राइंडिंग व्हील किसी सरफेस के टच में जाता है, तो क्या करता है, उस सरफेस पर से या फिर किसी भी उस पार्ट पर से क्या करता है, वहां से मेटल रिमूव करने का काम करता है। बहुत ही छोटे छोटे स्मॉल पार्टिकल्स में मेटल को रिमूव करता है। और इसके बाद उस सरफेस को चिकना करे या फिर कोई कटिंग टूल्स है तो उसके एज को शार्प करे, मतलब कि तेज धार बनाए, है ना। तो ये सब काम करने का काम करता है। अब ग्राइंडिंग व्हील क्या होता है, ग्राइंडिंग व्हील एक कटिंग टूल होता है, है ना। Multi point cutting tools, multi point cutting tools और सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स में आपको हमने फर्क बता रखा है, वैसे एक बार फिर से रिपीट करता हूँ। सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स वो होता है बाबू जिसमें कटिंग जो हम करते हैं वो सिर्फ और सिर्फ सिंगल पॉइंट से करते हैं, है ना। मीन्स कटिंग करने का जो एज होता है वो सिर्फ एक सिंगल पॉइंट होता है। और मल्टी पॉइंट क्या होता है कि उसमें कोई जरूरी नहीं है कि सिर्फ एक ही पॉइंट से कटिंग हो, उसमें पूरा का पूरा जो व्हील है वो भी पूरा का पूरा क्या है, कटिंग करने का ही काम कर रहा है। तो ये क्या हो जाएगा, मल्टी पॉइंट कटिंग टूल, मतलब सिर्फ एक पॉइंट से नहीं बहुत सारे पॉइंट से कटिंग करने का काम कर रहा है। तो इस वजह से इसको क्या बोलते हैं, मल्टी पॉइंट कटिंग टूल्स होता है, है ना। इसको जो बनाया जो जाता है बाबू, वो बहुत सारे एब्रेसिव से बनाया जाता है। एब्रेसिव भी बहुत तरह के अलग अलग होते हैं, आगे हम बात करेंगे। लेकिन <clears throat> कोई अगर तुमसे पूछे कि ग्राइंडिंग व्हील किसका बना होता है, तो एब्रेसिव से बना होता है। एब्रेसिव भी बहुत तरह के होते हैं, नेचुरल एब्रेसिव और आर्टिफिशियल एब्रेसिव होते हैं, अलग अलग, उसमें भी बहुत सारे अलग अलग होते हैं, तो उसके बारे में बात करेंगे। अब एब्रेसिव तो होता है बाबू, लेकिन एब्रेसिव तो जैसे एब्रेसिव तो बहुत छोटे छोटा होगा, कण होगा, जैसे बालू के आकार का हो गया या महीन हो गया, भूसा टाइप का हो गया, है ना, उस टाइप का होता है। लेकिन उसको आपस में जोड़ने के लिए जो काम होता है उसको हम लोग बोलते हैं बॉन्डिंग, है ना। क्या करता है, छोटे छोटे जितने भी एब्रेसिव होते हैं उनको एक साथ जोड़ने का जो काम करता है उसको हम लोग बोलते हैं बॉन्डिंग, है ना, एब्रेसिव का बॉन्डिंग। और बॉन्डिंग के लिए भी अलग अलग मटेरियल आता है। जैसे ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ हम बहुत सारे एब्रेसिव को एक साथ रख देंगे तो वो आपस में जुड़ जाएगा, ऐसा तो नहीं है। जैसे कि दो पार्ट्स को जोड़ने के लिए फेविकोल, फेविक्विक या फिर बहुत सारे चीजों का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो इसको भी जोड़ने के लिए बहुत
केमिकल वगैरह हो गया।
सारे मटेरियल का इस्तेमाल करेंगे, है ना। तो बॉन्डिंग मटेरियल भी बहुत सारे अलग अलग तरह के होते हैं, अलग अलग एब्रेसिव को जोड़ने के लिए अलग अलग मटेरियल है, बॉन्डिंग मटेरियल, उसके बारे में भी बात कर लेंगे। फिर डिफरेंट पर्पस अलग अलग पर्पस के लिए <clears throat> किया जाता है। फिर आगे चलते हैं वाइल ग्राइंडिंग, मतलब जब ग्राइंडिंग करते हैं the abrasive particles become dull. Grinding करते करते कोई भी आप देखे होंगे या किसी चीज से आप अगर कटिंग करते हैं तो होता क्या है कि कटिंग करते करते मटेरियल जो है या फिर कटिंग टूल्स जो है वो डल हो जाता है। डल हो जाता है कहने का मतलब कि उसका एज जो हो जाता है, कटिंग एज जो होता है वो डल हो जाता है, खराब होने लगता है धीरे धीरे, या काम करना बंद कर देता है। जैसे आप हेक्सा ब्लेड से आप कटिंग करते हैं तो आपने देखा होगा कि एक मटेरियल कट किया, इसके बाद दूसरा कट किया, इसके बाद आप देखते होंगे कि वो ब्लेड का जो दांत है, कटिंग है, कटिंग एज जो है वो खराब हो गया और इसके बाद कटिंग अच्छा नहीं कर रहा। तो <clears throat> ये सब कारण होता है ना। तो वो ऐसे वो सेम कारण इसमें भी होता है, एब्रेसिव वाले में भी होता है। एब्रेसिव भी क्या होता है, कटिंग करते करते इसका एब्रेसिव डल हो जाता है या डल हो जाता है, या फिर कह सकते हैं कि ग्राइंडिंग व्हील से बॉन्डिंग कमजोर होने के कारण इसका एब्रेसिव जो है वो बाहर निकलना चालू हो जाता है, जिससे ग्राइंडिंग व्हील क्या हो जाता है, डैमेज हो जाता है ना, dull and dislodge from the grinding wheel, है ना। It new abrasive particle will be appear. अब देखो क्या होता है कि जैसे हमारा कटिंग टूल्स है, कोई भी मान लो सिंगल पॉइंट कटिंग टूल्स है जिसका हम लेथ मशीन पे इस्तेमाल करते हैं, या फिर ड्रिल बिट ले लो, ड्रिल बिट का हमारा कटिंग एज अगर खराब हो जाता है या फिर पॉइंट एंगल उसका खराब हो जाता है, तो हम क्या करते हैं, उसको ग्राइंडिंग व्हील पे ले जाके उसके <clears throat> cutting angle को या फिर पॉइंट एंगल को हम लोग ठीक करते हैं, है ना, ताकि स्टार्टिंग कटिंग जो होता है वो सही से हो। तो उसी प्रकार से ग्राइंडिंग व्हील का अगर एब्रेसिव खराब हो गया है या डल हो गया है ग्राइंडिंग व्हील, या एब्रेसिव उस पर से निकल गया है, तो क्या करना पड़ता है, उस पर अलग से दूसरा एब्रेसिव लाके उस पर चिपकाना पड़ता है, है ना। तो वो उसको क्या करेंगे, जब भी देखेंगे कि ग्राइंडिंग व्हील का अगर हमारा एब्रेसिव निकल गया है तो उसको उस पर क्या करेंगे, अपीयर करेंगे उसको, उस पर हम अपना एब्रेसिव को चिपकाएंगे, है ना। This kind of self sharpening is the special quality of the grind wheel.
ग्राइंडिंग व्हील का एक और क्या फायदा है कि जैसे होता क्या है कि ग्राइंडिंग व्हील चलते चलते या फिर किसी सरफेस पे <clears throat> surface को फिनिश करते करते या फिर किसी कटिंग एज को शार्प करते करते होता क्या है कि वो ग्राइंडिंग व्हील खुद भी अपने आप में शार्प होता है या फिर सरफेस उसकी भी अच्छी हो जाती है। जब तक उस पर कोई डैमेज पार्ट, ज़्यादा ग्राइंडिंग व्हील खराब होने का कारण क्या होता है कि डैमेज पार्ट जब भी कोई होता है या उबड़ा खुबड़ा ज़्यादा जो पार्ट्स है उसको हम ले आके अगर ग्राइंडिंग व्हील पे चिपका देते हैं या उस पर अगर ऑपरेशन करने लगते हैं तो उस स्थिति में क्या होता है कि हमारा ग्राइंडिंग व्हील जो है या फिर उसका जो एब्रेसिव जो है वो जल्दी खराब होता है और जल्दी डैमेज होता है। अब <clears throat> हम बात करेंगे एब्रेसिव की, है ना। एब्रेसिव की अगर हम बात करें तो इसमें दो प्रकार के एब्रेसिव होते हैं आपके। पहला होता है नेचुरल एब्रेसिव और दूसरा होता है आर्टिफिशियल एब्रेसिव। अगर नेचुरल एब्रेसिव की बात करें तो नेचुरल एब्रेसिव में आपका सैंड आ जाएगा। सैंड जिसको हिंदी में हम लोग बालू बोलते हैं या रेत बोलते हैं, वो क्या है आपका नेचुरल एब्रेसिव है। नेचुरल एब्रेसिव में मतलब सीधा सीधा ऐसे ही समझ लो जो प्राकृतिक द्वारा उत्पन्न हुआ हो, मतलब जिसको ह्यूमन ने नहीं बनाया हो, आदमी ने नहीं बनाया हो, वो हमारा क्या है, या फिर किसी केमिकल के द्वारा या किसी दो तीन मेटल के द्वारा या फिर दो तीन पार्टिकल्स को एक साथ ज्वाइंट करके कोई एब्रेसिव नहीं बनाया गया हो, जो भी हो प्राकृतिक हो, उसको हम लोग बोलते हैं नेचुरल एब्रेसिव। नेचुरल एब्रेसिव में आपके बहुत सारे चीज आ जाते हैं, जैसे कि सबसे पहले आपका स्टोन, स्टोन में सैंड स्टोन मतलब बालू हो गया, रेत जिसको आप लोग बोलते हैं। एमरी पेपर वो होता है जिससे आप किसी को सरफेस को करके या फिर जंग छुड़ाने के लिए जिसका इस्तेमाल करते हैं आप लोग, वो एमरी पेपर हो गया। इसके बाद क्वार्टज हो गया। क्वार्टज आपका जस्ट लाइक इसके लेड जैसा होता है, शीशा जैसा लेड क्वार्टज होता है, वो भी हो गया आपका। इसके बाद डायमंड है ना, डायमंड क्या है, डायमंड भी नेचुरल चीज है तो वो भी आपका नेचुरल एब्रेसिव में आ जाएगा, हीरा। आर्टिफिशियल एब्रेसिव की अगर हम बात करें तो <clears throat> artificial abrasive मतलब पूरा का पूरा जो होता है वो मानव निर्मित द्वारा होता है, मीन्स कुछ नेचुरल चीजों को लेके और इसके बाद उसमें कुछ और मिक्स करके इसके बाद जो बनाया जाता है वो हमारा आर्टिफिशियल एब्रेसिव हो जाएगा। इसमें आपके बहुत सारे एब्रेसिव आ जाएंगे आपके, जैसे कि आपका एल्यूमिनियम ऑक्साइड हो गया, सिलिकॉन कार्बाइड आ गया, क्यूबिक बोन नाइट्राइड आ गया। इस सारे एब्रेसिव के बारे में हम बात करेंगे। देखिए, एक तो हीरा तो होता है वो नेचुरल होता ही है, एक होता है मैन्युफैक्चर्ड डायमंड। मैन्युफैक्चर्ड डायमंड वो होता है बाबू जिसमें कुछ नेचुरल हीरे का अंश होता है और कुछ जो होता है वो मानव निर्मित द्वारा उसमें मिक्स किया जाता है। वैसे भी आपको पता है कि जो 100% जो प्योर होता है, शुद्ध होता है, उसका इस्तेमाल हम लोग वर्किंग में नहीं कर पाते हैं। जैसे 24 कैरेट का जो सोना होता है उसका हम लोग गहना जेवर ये वगैरह नहीं बना सकते हैं, बट इसमें क्या होता है कि कुछ अलग से पार्ट्स पार्टिकल्स मिलाए जाते हैं। इसके बाद जो 22 कैरेट किया जाता है, इसको 22 कैरेट के बाद ही हम लोग क्या करते हैं, इसका कोई गहना जेवर बना पाते हैं, क्योंकि ये जो 24 कैरेट का शुद्ध सोना होता है वो बिल्कुल प्योर होता है। इसका इस्तेमाल हम लोग नहीं कर सकते या इस पे किसी प्रकार का ऑपरेशन नहीं कर सकते। जैसे इसको मोड़ नहीं सकते, इसको गर्म करेंगे तो पिघल जाएगा, पिघल जाने के बाद इसको मुड़ेगा नहीं या फिर कुछ भी ऐसा टूट जाएगा, ब्रिटलनेस ज्यादा होगा, मेलेबिलिटी प्रॉपर्टी इसमें नहीं आ पाएगा, इस वजह से ऐसा करते हैं। तो वैसे ही डायमंड का भी सीन है, डायमंड भी मैन्युफैक्चर डायमंड भी होते हैं ना, जो मानव के द्वारा निर्मित होते हैं, वो सब क्या है आपके आर्टिफिशियल एब्रेसिव में आ जाएंगे। अब हम बात सबसे पहले करते हैं, आप लोग आर्टिफिशियल की सबसे पहले बात कर लेते हैं। आर्टिफिशियल में आपके सबसे पहला है आपका एल्यूमिनियम ऑक्साइड, है ना। एल्यूमिनियम ऑक्साइड की बात करते हैं। इसे एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो होता है बाबू, लिखा है it is a pure form of fuse aluminium oxide. क्या था ये एल्यूमिनियम का को फ्यूज करके एल्यूमिनियम ऑक्साइड बनाया जाता है, और ये प्योर फॉर्म है किसका, एल्यूमिनियम ऑक्साइड का। Produce by fusing the soft clay like material bauxite. आप लोग को पता होगा कि एल्यूमिनियम का जो अयस्क होता है उसको हम लोग बोलते हैं बॉक्साइट। यहाँ तक तो किन्हीं को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, पता होगा आपको।
नहीं सर।
तो बॉक्साइट से ही क्या कर जाता है, फ्यूज करके उसके क्ले से क्या करता है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड निकलता है, उसी से बनाया जाता है। In special electric furnace, furnace मतलब भट्टी हो गया, मतलब भट्टी में बॉक्साइट को डाल के उससे जो क्ले निकलेगा उसको फ्यूज करके, और इसके बाद जो हमारे पास जो आएगा एल्यूमिनियम ऑक्साइड, वही हमारा क्या होगा, एब्रेसिव होगा। Aluminium oxide is manufactured with various degree of purity for the different application. अलग अलग टेम्परेचर पे इसको मैन्युफैक्चर किया जाता है और अलग अलग तरीके से, अलग अलग टेम्परेचर पे, अलग अलग फर्नांस में, अलग अलग तरीके से इसको क्या किया जाता है, बनाया जाता है। अब देखिए, the hardness and brittleness increase with the increase purity. हमारा ज्यादा हार्ड रहेगा, सॉरी जितना ज्यादा शुद्ध रहेगा वो उतना ज्यादा हार्ड भी होगा, उसमें ब्रिटलनेस भी होगा। ब्रिटलनेस और हार्ड कहने का मतलब कि वो हार्ड तो है, लेकिन जैसे ही उसको हम मोड़ने का काम करेंगे वो मुड़ेगा नहीं बल्कि टूट जाएगा, उसको बोलते हैं ब्रिटलनेस, भंगुरता।
जैसे कि बिस्किट का टुकड़ा, बिस्किट का टुकड़ा को आप मोड़ नहीं सकते हैं, वो टूट भले जाएगा, मीन्स उसको अगर मोड़ने की कोशिश करेंगे तो वो टूट जाएगा, मुड़ेगा नहीं। और वही अगर हम एक वायर ले लें, एक आयरन का रोड ले लें, तो आयरन का रोड देखते होंगे कि मुड़ जाता है लेकिन टूटता नहीं है ना। उसको 4-5 बार इधर उधर मोड़ेंगे तब क्या होगा, वो टूटेगा। लेकिन <clears throat> जो प्योर चीज होता है, वही हमने अभी सोना का जो आपको एग्जाम्पल दिया कि एक 24 कैरेट का शुद्ध सोना होता है, तो उसका हम लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते अपने दैनिक जीवन में अशुद्ध सोना को, इसीलिए उसमें कुछ इम्प्योरिटी मिलाई जाती है। प्योर सोना में कुछ इम्प्योरिटी, अशुद्धता मिला के उसको 24 कैरेट का बनाया जाता है। इसके बाद हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे ही इसमें भी बोला है कि जो प्योर होता है एल्यूमिनियम ऑक्साइड, उसका इस्तेमाल हम लोग नहीं कर पाएंगे क्योंकि उसमें हार्ड ज्वाइन कर रहा है। रेगुलर एल्यूमिनियम ऑक्साइड की बात करें तो ये से डिनोट किया जाता है आपका, है ना। इसके बाद इसमें 94.5% जो होता है वो pure and grey in colour होता है। मीन्स प्योर एल्यूमिनियम होता है 95% मान लेते हैं अप्रोक्स में, ऐसे अगर करेक्ट बोले तो 94.5% जो होता है वो आपका प्योर होता है एल्यूमिनियम, और उसमें कलर जो उसका होता है वो ग्रे होता है। ग्रे कलर आप जानते हैं एल्यूमिनियम का, वैसे भी जनरल एल्यूमिनियम का भी कलर ग्रे ही होता है। It is used for grinding high tensile strength material. इसका यूज कहाँ करते हैं? मटेरियल पे ग्राइंडिंग करने के लिए करते हैं जिसका जो टेंसाइल स्ट्रेंथ होता है वो बहुत ज्यादा होता है। टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या होता है बाबू? टेंसाइल स्ट्रेंथ वो जिसमें अगर हम लोग पुल फोर्स लगाएं दोनों तरफ से, है ना, खींचने वाला फोर्स लगाएं, तो उसका टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा होता है। मीन्स कहने का मतलब वो खींचेगा नहीं, है ना, उसको बोलते हैं टेंसाइल स्ट्रेंथ। टेंसाइल मतलब उसमें, उस रोड में या उस पार्ट में टेंशन नहीं होगा, मीन्स खिंचाव नहीं होगा, उसका टेंसाइल स्ट्रेंथ जो रहेगा, ताकत रहेगा खींचने को, बहुत ज्यादा रहेगी। उस मटेरियल पे ग्राइंडिंग करने के लिए करते हैं, है ना। <clears throat> इसका जो आपका मटेरियल जो होता है, जैसे कौन से मटेरियल होते हैं जिस पे ग्राइंडिंग करने के लिए इस्तेमाल करेंगे, तो जैसे कि एलॉय स्टील हो गया। एलॉय स्टील में क्या होता है बाबू, बहुत सारे 2-3 तरह के स्टील को मिला के बनाया जाता है, उसको हम लोग एलॉय स्टील बोलते हैं। रोट आयरन, रोट आयरन आपको पता है कि बहुत ज्यादा हार्ड मटेरियल होता है, हार्ड होता है। इसके बाद टफ ब्रोंज, ब्रोंज जो होता है, टफ ब्रोंज कहने का मतलब बहुत ज्यादा कठोर ब्रोंज, है ना। तो उन सब पे क्या करते हैं, एल्यूमिनियम ऑक्साइड का इस्तेमाल करते हैं ग्राइंड करने के लिए। अच्छा, एल्यूमिनियम ऑक्साइड भी बहुत तरह के होते हैं, उसमें से हम बात कर लेंगे। सबसे पहले types of aluminium oxide. Aluminium oxide को सबसे ज्यादा जो अथी किया गया वो मतलब उसके कलर पे ही किया गया, और कलर के अनुसार ही उसका जो प्रॉपर्टी है या फिर जो भी है उसको हम लोग अलग अलग करते हैं, स्पेसिफाई करते हैं। सबसे पहला हमारा Brown aluminium oxide. Brown aluminium oxide की बात करें तो ये जनरल पर्पस के लिए यूज करते हैं और टफ मटेरियल के लिए यूज करते हैं, है ना। जनरल पर्पस कहने का मतलब जितने भी टफ मटेरियल हैं उन सब पे ग्राइंडिंग करने के लिए, जनरल पर्पस के लिए मीन्स एज को शार्प करने के लिए, सिंपल कोई सरफेस है उसको फिनिश करने के लिए इस्तेमाल करते हैं ब्राउन एल्यूमिनियम ऑक्साइड का। बात करें व्हाइट एल्यूमिनियम ऑक्साइड का, यानी उजला जो एल्यूमिनियम होता है उसका, तो इसका जो होता है it is used for grinding die steel. Die steel पे डाई स्टील को ग्राइंड करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। डाई स्टील क्या होता है बाबू? कोई भी जो डाई बनाया जाता है, जैसे कि किसी चीज़ का सांचा बनाया जाए या डाई बनाया जाए, तो उन सब चीज़ों को स्टील के द्वारा उन चीज़ों पर हम लोग ग्राइंड करने का। तो दूसरा है हमारा सिलिकॉन कार्बाइड। सिलिकॉन कार्बाइड क्या होता है? There are two type silicon carbide abrasive. दो टाइप का होता है, एक ग्रीन कलर का होता है which is contain 97% silicon. दो टाइप का एब्रेसिव होता है सिलिकॉन कार्बाइड एब्रेसिव, जिसमें से पहला होता है आपका ग्रीन कलर का, है ना। पहला होता है आपका ग्रीन कलर का, जिसमें सिलिकॉन का जो कंटेन होता है, मीन सिलिकॉन की जो मात्रा होती है वो 97% होता है। हमने एल्यूमिनियम में प्योर एल्यूमिनियम की कितनी मात्रा बताई थी? 94.5%। इसमें है आपका 97% प्योर सिलिकॉन, है ना, of silicon carbide. And black colour, black colour वाला, इसमें दो कलर के होते हैं सिलिकॉन कार्बाइड, एक होता है ग्रीन कलर का और दूसरा होता है ब्लैक कलर का। ग्रीन कलर वाला में 97% आपका सिलिकॉन होता है और ब्लैक वाला में जो होता है कितना होता है? 95% होता है। ये दो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान में रखेंगे। इसके बाद करें this form is the harder but weaker than the latter. कह रहा है कि ये जो होता है वो हार्डर तो होता है, लेकिन समय के साथ साथ क्या होता है, ये कमजोर होते जाता है। मीन्स स्टार्टिंग में ये बहुत अच्छा काम करेगा, लेकिन इसके बाद क्या होता है, धीरे धीरे ये कमजोर होते जाता है, है ना। तो इस चीज का भी ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं हम लोग ब्लैक सिलिकॉन कार्बाइड की। इसमें हमने दो बताया आपका, एक बताया ग्रीन कलर का, एक बताया ब्लैक कलर का। सबसे पहले ब्लैक कलर की बात करें तो it is denoted by G, है ना। जी से इसको डिनोट करते हैं ब्लैक कलर वाले सिलिकॉन को। 10 मिनट समय बच गया। जी से डिनोट करते हैं। And is the hardened manufactured abrasive but at the same time it very brittle. कहने का मतलब है कि ये हार्डन मैन्युफैक्चर एब्रेसिव तो होता है but same time is brittle. Hard के साथ साथ ब्रिटलनेस भी होता है। हमने अभी आपको एग्जांपल दिया था कि हार्ड और ब्रिटल दोनों अगर किसी चीज में है, कोई पार्ट है या कोई मेटल है या कोई एब्रेसिव है, उसमें अगर ये दो प्रॉपर्टी है, हार्ड भी है और ब्रिटल भी है, मीन्स कहने का मतलब कि वो झुकेगा नहीं, टूट जाएगा, है ना। मीन्स कहने का मतलब आप समझ नहीं रहे हैं, जैसे कि कोई भी रोड है तो उसको अगर हम मोड़ेंगे तो मुड़ गया है ना, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, टफ है, है ना। टफ है मीन्स उसमें टेंसाइल स्ट्रेंथ है या फिर टफ मटेरियल है। लेकिन अगर वही अगर उसको हम मोड़ें बहुत ज्यादा फोर्स लगा के, और अगर मुड़ने की बजाय अगर वो टूट जाता है तो उसमें दो प्रॉपर्टी आ जाते हैं, फिर वो हार्ड हो जाता है और ब्रिटलनेस हो जाता है। ब्रिटलनेस को हिंदी में बोलते हैं भंगुरता, और हार्ड का कठोर तो आप लोग जानते ही है, है ना। तो वो चीज होता है इसमें, है ना। Abrasive but same is the very brittle, है ना। इसके बाद this characteristic make it the most efficient for grinding material of low tensile strength. इसका इस्तेमाल हम लोग मतलब लो टेंसाइल स्ट्रेंथ वाले मटेरियल पे इसका इस्तेमाल बहुत अच्छे से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद है अब such as the cast iron. Cast iron आपको पता है कि लो टेंसाइल स्ट्रेंथ वाला मटेरियल है, मीन्स इसका टेंसाइल स्ट्रेंथ जो होता है काफी लो होता है। ब्रास हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, ग्रास हो गया, मार्बल, ग्रेनाइट, ये सब पे क्या करते हैं, ब्लैक सिलिकॉन कार्बाइड से सरफेस फिनिश का काम करते हैं। अब मार्बल की बात करें, घर में आपने मार्बल और ग्रेनाइट लगा हुआ देखा होगा, आपने उस पे भी देखा होगा कि मार्बल को बैठाने के बाद क्या करते हैं, उसको ग्राइंडर से क्या करते हैं, चिकना किया जाता है, या फिर अगर कोई ऊंचा नीचा है तो उसको इक्वल किया जाता है, है ना। तो वो जो उस टाइम जो ग्राइंडर में जो आपका जिस कार्बाइड का लगा होता है आपका, वो आपका ब्लैक सिलिकॉन कार्बाइड ही होता है। क्या होता है, ब्लैक सिलिकॉन कार्बाइड ही होता है। ये सब हमने आपको लिखवा रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बात करें ग्रीन सिलिकॉन कार्बाइड की, तो ग्रीन सिलिकॉन कार्बाइड को हम लोग उसको जी से डिनोट कर रहे थे, ब्लैक वाले को, इसको जी और सी से करेंगे, है ना। ग्रीन सिलिकॉन को जी और सी दोनों से डिनोट करेंगे। This abrasive is the specially prepared for the grinding of tungsten carbide, tip tools and cemented carbide. इसको स्पेशल डिजाइन किया गया सीधा सीधा कटिंग टूल्स को ग्राइंड करने के लिए। अब कटिंग टूल्स में क्या हो जाएगा आपका, टंगस्टन कार्बाइड। आपको पता है कि कटिंग टूल्स में डायमंड को छोड़ के, है ना, डायमंड को छोड़ के अगर सबसे बढ़िया कोई कटिंग टूल्स है या सबसे बढ़िया जो सबसे ज्यादा हार्ड जो कटिंग टूल्स है वो आपका टंगस्टन का मटेरियल का जो बना होता है। तो टंगस्टन मटेरियल को ग्राइंड करने के लिए इसको स्पेशल डिजाइन किया गया है। इसके बाद टिप टूल, टिप टूल किसको बोलते हैं बाबू, जिसमें आपका टिप मतलब एक पॉइंट निकला होता है ना, उसको वो हो गया आपका टिप टूल्स के लिए। या फिर सीमेंटेड कार्बाइड। सीमेंटेड कार्बाइड वो होता है बाबू जिसमें सीमेंटेड करके और बहुत ही हार्ड सीमेंटेड के द्वारा उसको एक कटिंग टूल्स बनाया जाता है, उसको हम लोग बोलते हैं सीमेंटेड कार्बाइड। तो उन सब चीजों पर ग्राइंड करने के लिए ग्रीन सिलिकॉन कार्बाइड का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें आपको यहाँ पे दिया हुआ है जीसी से डिनोट करते हैं। इसको किस लिए बनाया गया है, टंगस्टन कार्बाइड, टिप टूल्स और सीमेंटेड कार्बाइड पे को सरफेस पे ग्राइंड करने के लिए, है ना।
अब नेचुरल की बात करते हैं। नेचुरल डायमंड की बात करें तो नेचुरल डायमंड आप सबको पता है कि सबसे ज्यादा कोई हार्ड पदार्थ है, है ना, सबसे ज्यादा कोई हार्ड पदार्थ है तो वो है कौन सा है, डायमंड है, है ना। तो डायमंड जो होता है सबसे ज्यादा हार्ड होता है, और उसका तो जब वो सबसे ज्यादा हार्ड मटेरियल है तो उसका एब्रेसिव भी होगा, वो बहुत ज्यादा हार्ड होगा, महंगा भी है, आपको भी पता है डायमंड बहुत महंगा आता है। To grind cemented carbide rod and make lapping compound. इसका इस्तेमाल सीधा सीधा ऐसे समझ लो कि डायमंड एब्रेसिव का इस्तेमाल हम लोग वहां करेंगे जहां पे सरफेस फिनिशिंग की बहुत ज्यादा आवश्यकता होगी। बहुत ज्यादा आवश्यकता की बात करें तो मीन्स एकदम हमको एरर जो है या सरफेस फिनिशिंग जो है एकदम बिल्कुल कंप्लीट चाहिए, एकदम 0-0 चाहिए, मीन्स की कोई वेरिएशन चाहिए ही नहीं उसमें, है ना। तो वहां पे हम लोग इसका इस्तेमाल करेंगे, जैसे कि <clears throat> कोई भी सीमेंटेड कार्बाइड वाले मटेरियल पे, या फिर लैपिंग। आपको पता है कि लैपिंग एक सरफेस फिनिशिंग ऑपरेशन है, है ना। सरफेस फिनिशिंग ऑपरेशन कहने का मतलब कि किसी भी मटेरियल पे, किसी भी कोई भी राउंड पार्ट्स पे, या किसी भी राउंड शेप वाले या फिर सिलेंड्रिकल शेप वाले पार्ट में, है ना, या मेटल में क्या करते हैं उसका सरफेस फिनिश करने के लिए। चलो मैन्युफैक्चर्ड डायमंड की बात करें तो मैन्युफैक्चर्ड डायमंड को किससे डिनोट करते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है आपका एस और डी से डिनोट करते हैं मैन्युफैक्चर्ड डायमंड को। Many forms of carbons were used for manufacture diamond. आपको पता है कि डायमंड, हीरा और ग्रेफाइट दोनों क्या है, कार्बन का ही एक रूप है, है ना। तो इसमें डायमंड को जो मैन्युफैक्चर डायमंड जो होगा वो आदमी के द्वारा जो बनाया जाएगा उसका भी हम लोग कार्बन के द्वारा ही बनाएंगे, है ना, तभी तो उतना हार्ड हो पाएगा ना। तो कहा है कि many forms of carbon were used to manufacture diamond. बहुत सारे कार्बन, बहुत फॉर्म के कार्बन यूज किए जाते हैं मैन्युफैक्चर डायमंड में को बनाने में। Because the temperature, pressure and catalysed solvent can be varied. क्यों किया जाता है? क्योंकि टेम्परेचर हो गया, प्रेशर हो गया, कैटेलाइज्ड हो गया या सॉल्वेंट है, वो सब क्या होता है, वेरी करते रहता है, वेरी कर सकता है। मीन्स कभी ज्यादा हो जाए, कभी कम हो जाए, कभी ज्यादा हार्ड हो जाए, कभी कम हार्ड हो जाए, या फिर कभी ब्रिटलनेस आ जाए, ये सब चीजें वेरी करते रहती हैं, तो इसलिए, है ना। It is possible to produce diamond of various size and shape. बहुत सारे शेप और साइज में आपके ये प्रोड्यूस हो सकता है। मीन्स पॉसिबल है ये कि बहुत सारे शेप साइज में आप अपने अनुसार से जब बनाएंगे तो उसके अनुसार से आप इसको कर सकते हैं। क्रिस्टल स्ट्रक्चर की बात करें, क्रिस्टल स्ट्रक्चर कहने का मतलब उसका बनावट है ना। क्रिस्टल स्ट्रक्चर आप best suit in particle need, जैसा आपको चाहिए। आपको भी पता है कि जब आप मैन्युफैक्चर से बना रहे हैं, मीन्स आपको ह्यूमन मैन्युफैक्चर्ड के द्वारा बना रहे हैं, मीन्स आदमी के द्वारा अगर बनाया जा रहा है तो उसको आप अपने शेप के अनुसार बना सकते हैं। उसमें कोई दिक्कत नहीं है, है ना। This diamond abrasive are used for grinding tungsten carbide. आपको पता है कि कोई एक सबसे ज्यादा जो हार्ड मटेरियल वाला एब्रेसिव है उसको उससे ग्राइंडिंग करने का इस्तेमाल भी हम लोग वहीं करेंगे, हार्ड मटेरियल पे करेंगे। तो आपको पता है कि अगर डायमंड के बाद अगर कोई ज्यादा हार्ड वाला मटेरियल है तो आपका टंगस्टन है, तो टंगस्टन कार्बाइड पे इसका क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं ग्राइंडिंग करने के लिए। इसके बाद है आपका सिलिकॉन कार्बाइड पे भी करते हैं, स्पेस एज लॉ पे करते हैं, क्रेमिक्स पे, सीमेंटेड कार्बाइड पे, ये सब सारे हार्ड मटेरियल है, इन सब पे हम ग्राइंडिंग करने का काम करते हैं। This can be used for wet and dry grinding. इसका इस्तेमाल भी हम लोग वेट एंड ड्राई दोनों के लिए कर सकते हैं। कौन लिख रहा है जी स्क्रीन पे? वेट और ड्राई ग्राइंडिंग की हम लोग बात करें तो मतलब कि जहाँ पे वाष्प हो, मीन्स वातावरण में वाष्प हो, है ना, जैसे नमी हो वातावरण में, हवा में नमी हो, पानी की कुछ नमी हो, और या फिर ड्राई हो, या फिर एकदम बिल्कुल सूखा हो, गर्मी का दिन हो, लहर चल रहा हो, किसी भी स्थिति में इसका इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Diamond wheel are manufacture in variety of shape, अलग अलग शेप में एंड साइज में आपके इसको किया जाता है।